और बड़ी खबार आपको बताते देहरादून से आज से विकासकारियों की समीक्षा करेंगे सीम तिर्वेन सिंग रावत नौ जिलों की 37 विधान सभा में होई घोशनाओं की समीक्षा की जाएगी मुख्यमंत्री के दौरा सभी जिलाधीकारियों से योजनाओं की जानकारी लेंगे मुख्यमंत्री तिर्वेन सिंग रावत सभी जिलाधीकारी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जुडेंगे और सचिवाले में इस दोरान छेत्रिय विधायक भी मौजूद रहेंगे तो आज से जो घोशनाएं की गई हैं उनकी समीक्षा करेंगे विकासकारियों की समीक्षा करेंगे मुख्यमंत्री तिर्वेन सिंग रावत कि जांकारी के साथ हमारे सम्वाद दाथा विनोध हमारे साथ जुड़गा है विनोध से जानकारी लेते हैं इस पूरी खबर पर विनोध मुक्ह मंत्री आज से जो भी विकास योजनाए हैं जो भी घोशनाए की गई नौ जिलों की 37 विधान सभाओं में उनकी जानकारी लेंगे किस तरह से समिक्षा बैठक ये की जाएगी और क्या वक्त तैकिया गया इसके लिए कोशल देखे आज मुख्यमंत्री त्रिवें सिंग रावत 11 बजे सची वाले पहुचेंगे और 9 जनपदों की 37 विधान सभाओं की आज समिक्षा बैठक करने वाले हैं और बारी बारी से आज मुख्यमंत्री समिक्षा बैठक करेंगे और 4 दिन का शेडूल तयार किया गया है यानि आज 17, 18 और 19 परी को तक का ये कम है और ऐसे में अलग अलग जनपदों की समिक्षा बैठक मुख्यमंत्री करेंगे आज 3 जनपदों की समिक्षा बैठक है चमपावत, पिथोरागड और बागेश्वर, छेत्रे विधायक मुझूद सची वाले में रहेंगे और इसके कितनी पूरी हुई है, हाला कि ये भी माना जा रहा है और जो जानकारी के अनुसार, जानकारी मिली है कि करीब जो मुख्यमंत्री, तिर्वेंसिक रावत की ओर से जो घोशना की गई है अलग जनपदों में, वो 70 फीजदी कही नकई पूरी हो चुकी है तो ऐसी में 4 दिनों तक 9 जनपदों की चाहिए इनके इन जिलों के बारे में बताईए कोशल देखे जैसे मैंने बताया कि पहले करम में चमपावत, बागेशवर और पिथोरागड की जो विधान सबाय हैं उनकी आज समिक्सा बैठक करेंगे और उसके बाद में 17 तारीक और 18 और 19 फरवरी को अलगलग जनपदों को भी मुखे मंतरी उनकी भी जो घोशनाय हुई है उनकी भी समिक्सा बैठक करेंगे लिहाजा भी महत पूर्ण यही है कि जिस तरह से लगातार अब करीब एक साल 6 बचा है आगामी विधान सबाय को लेकर तो ऐसे में राज्य सरकार की ओर से जितनी भी घोशनाय की है तो मुखे मंतरी उनकी आज समिक्सा बैठक करने वाले हैं और जैसे मैंने बताया कि जानक बहुत शुक्री आपने असर बनाये रखिएगा